Hello student, good morning, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे हो आप सब लोग? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार जरा कमेंट करेंगे, ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है? चलिए बताइए, कोई टेक्निकल ग्लिच तो नहीं है ना भाई सेशन में? एक बार जरा कंफर्मेशन देंगे सारे बच्चे, सब कुछ ऑल ओके है? ठीक है जी। तो चलिए बच्चा सेशन को हम लोग शुरू करते हैं। जो भी बच्चे नए हैं डेली क्लासेस के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आरती चौधरी के नाम से लिंक मिलेगा, वहां से आप लोग एप्लीकेशन डाउनलोड करके पेड क्लासेस से जुड़ सकते हैं। ठीक है, चलिए बच्चा सेशन को हम लोग शुरू करते हैं। एक बार जरा देखते हैं कुछ बेहतरीन क्वेश्चंस आप सबके लिए जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। चलिए बच्चा क्वेश्चंस की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, लोटस, जावा और ओरेकल इनमें से किस चीज से संबंधित है? लोटस, जावा और ओरेकल का इनमें से किस चीज से संबंधित है? फटाफट बताइए। लाइक एंड शेयर आप लोग अपने आप करते रहेंगे, मुझे ना कहना पड़े। मेरी कंसंट्रेशन इधर रहेगी क्वेश्चंस कराने पर और आपकी कंसंट्रेशन होनी चाहिए कि क्वेश्चन ठीक करें ज्यादा से ज्यादा और आंसर करने की कोशिश करेंगे। ओके जी, चलिए तो लोटस, जावा और ओरेकल इनमें से किस चीज से संबंधित है बच्चा? आपके कंप्यूटर विज्ञान से। किससे बच्चा? कंप्यूटर विज्ञान से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट या बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? सोडियम बाइकार्बोनेट या बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र इनमें से क्या है? थैंक यू सो मच भाई। आवाज सब कुछ ओके है ना? नहीं, मेरे यहाँ से मुझे कोई टेक्निकल ग्लिच नहीं दिख रहा है भाई। सोडियम बाइकार्बोनेट या बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? NaHCO3। अगर तुम लोग ये सोच रहे हो कि हमारे एग्जाम में बहुत टफ साइंस के क्वेश्चन आएंगे तो भूल जाओ, टफ नहीं आएंगे, इजी आएंगे। साथ ही साथ बच्चों कुछ ऐसे क्वेश्चन होंगे जो आप डेली लाइफ में यूज करते हैं बट आपका कभी ध्यान नहीं जाता कि वे वो क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ सकते हैं। ठीक है, जैसे नीम के पत्तों का इस्तेमाल हम किस चीज के लिए करते हैं, ठीक है, नहाने की साबुन, कपड़े धोने की साबुन में क्या होता है, बेकिंग सोडा क्या होता है, धोने का सोडा क्या होता है। कुछ बहुत बेसिक से क्वेश्चन होते हैं जो आपके दिमाग में बिल्कुल हर टाइम रहने चाहिए कि भाई इसमें से कोई भी क्वेश्चन आया तो हम बिल्कुल भी किसी कीमत पर नहीं छोड़ के आएंगे। चलिए जी आगे बढ़ते हैं बच्चा, देखते हैं एक बार NaCO3 और Na2CO3.10H2O, ये क्या है बच्चा? आपका वॉशिंग सोडा है। ये क्या है बच्चा? आपका वॉशिंग सोडा, यानी कि ये आपका धावक सोडा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हमारे शरीर में मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करने वाली ग्लैंड इनमें से कौन सी है? हमारे शरीर में मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करने वाली ग्लैंड इनमें से कौन सी है बताइए? मेटाबॉलिज्म को इनमें से कौन सी ग्लैंड कंट्रोल करती है?
तो मेटाबॉलिज्म को कौन सी ग्लैंड बच्चा आपकी कंट्रोल करती है? आपकी थायराइड ग्लैंड, ठीक है। हमारे शरीर में थायराइड ग्लैंड थायरोक्सिन हार्मोन बनाती है और मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करने में मदद करती है। कार के बैटरी में उपयोग किया जाता है, फटाफट बताइए जल्दी, जितनी जल्दी आप लोग आंसर करेंगे बेटा उतने ही ज्यादा क्वेश्चन हम लोग कवर कर पाएंगे। इतना दिमाग में रखना क्योंकि भैया अब तुम्हारे एग्जाम में बहुत ज्यादा समय नहीं बचा है। अप्रोक्स अप्रोक्स आप लोग एक महीना एक हफ्ता ही समझ लो, है ना, मतलब कुल मिला के आपके कितने हो गए भाई, थर्टी सेवन डेज के आसपास आपके एग्जाम में बचे हुए हैं। तो आप अब आप लोगों के पास में समय ज्यादा है नहीं और एग्जाम डेट अब आपकी आगे नहीं बढ़ेगी, ठीक है। कार के बैटरी में उपयोग किया जाता है कौन सा एसिड? किंग ऑफ एसिड हम लोग किसको बोलते हैं? किंग ऑफ एसिड। ये दूसरी तरीके से क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि अम्लों का राजा किसे कहा जाता है, तो एच टू एस ओ फोर को कहा जाता है, ओके, सल्फ्यूरिक एसिड को। बस ड्राइवर के पश्च यानी साइड मिरर के अंदर हम लोग कौन से मिरर या दर्पण का इस्तेमाल करते हैं, बताइए। आपके गाड़ी में, बाइक में, स्कूटी में जो साइड मिरर होते हैं वो कौन सा मिरर होता है, अवतल या उत्तल? अवतल या उत्तल, बताइए जी। तो बच्चा क्या आपका उत्तल दर्पण, कौन सा? क्योंकि उत्तल दर्पण जो होता है ये वस्तु के आकार से छोटी इमेज बनाता है और साथ ही साथ क्या बनाता है बच्चा, आपकी सीधी इमेज बनाता है। अब गाड़ी चलाते हो कभी ऐसा हुआ कि ट्रक पीछे से आ रहा है, आपको पहिए ऊपर दिखाई दे रहे हो, ट्रक नीचे दिखाई दे रहा है, कभी ऐसा नहीं हुआ होगा ना? ट्रक बहुत बड़ा होता है लेकिन हमें उसकी इमेज छोटी नजर आती है क्योंकि उत्तल दर्पण वस्तु के आकार से छोटी और सीधी इमेज बनाता है। इनमें से कौन सा एलर्जी वर्ग का रोग है? इनमें से हम किसको एलर्जी वर्ग के रोग में काउंट कर सकते हैं? देखो आजकल क्या है, डॉक्टर्स भी यदि आप जाओगे ना तो अस्थमा को वो अधिकतर बोलेंगे आपको एलर्जी हो गई है, है ना, क्योंकि हमारी हवा के अंदर एक फंगस है जिसका नाम है एस्प्रीगेलस फ्यूमेगेटस फंजाई। ये हवा के अंदर ही रहती है जो हमारे शरीर के अंदर, अब ऐसा नहीं है कि मेरे के अंदर नहीं जाएगी तुम्हारे के अंदर जाएगी, जाएगी, बट हो सकता है मेरे शरीर में उससे लड़ने की क्षमता ज्यादा हो। यदि आपके शरीर में उससे लड़ने की क्षमता कम है तो आपके ट्रैकिया पर, किस पर बच्चा, श्वास नली पर वो जाकर आपकी जम जाएगी, जिससे इंसान को सांस लेने में दिक्कत होती है। तो अस्थमा को हम लोग एलर्जी डिजीज में काउंट करते हैं। सर सीवी रमन को क्यों करते हैं ये भी बता देती हूँ, क्योंकि इंसान को देखो बहुत सारी चीजों से एलर्जी हो जाती है, धूल मिट्टी, पोल्यूशन, इवन जो कुछ लड़कियां होती हैं अगर उनको हो जाता है तो तड़का लगाते हुए उनको रैंडम से खांसी आना, सांस लेने में प्रॉब्लम हो जाती है, दम घुटने जैसा फील होता है इंसान को। सर सीवी रमन को 1930 में नोबेल पुरस्कार से किस खोज के लिए सम्मानित किया गया था, बताइए। 1930 में इनमें से किस चीज की खोज के लिए आपका बेसिकली नोबेल प्राइज दिया गया था? रमन इफेक्ट के लिए। इस क्वेश्चन में तो कुछ था ही नहीं, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। बासी मक्खन से दुर्गंध इनमें से किसके कारण आती है? मक्खन की जो स्मेल होती है, बहुत पुराना मक्खन हो जाता है तो आपने देखा ना ये बासी मक्खन हो गया, इसमें से दुर्गंध आ रही है, इसमें मजा नहीं आ रहा खाने में, तो वो बासी मक्खन में जो दुर्गंध आती है वो इनमें से किस चीज के कारण आती है, बताइए।
चलिए जी बताइए, तो बासी मक्खन में दुर्गंध इनमें से किस एसिड के कारण आती है? ब्यूटेरिक एसिड के कारण। किसके कारण? Butyric acid. लैक्टिक एसिड दूध में पाया जाता है, सिट्रिक एसिड नींबू के अंदर पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, लाल रक्त कणिकाओं के निर्माण कार्य में कौन सहायक होता है? लाल रक्त कणिकाओं के निर्माण कार्य में इनमें से कौन सहायक होता है बताइए। हमारे शरीर में या फिर आरबीसी के अंदर इनमें से कौन सा तत्व पाया जाता है, या फिर आरबीसी के अंदर इनमें से कौन सा तत्व पाया जाता है? तो आरबीसी के अंदर कौन सा तत्व पाया जाता है आपका? आयरन। ठीक है, हमारे शरीर में देखो ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करने का कार्य किसका है? आप बोलोगे मैम ब्लड का। मैम ब्लड में किसका है? आप बोलोगे आरबीसी का। हमने पूछा आरबीसी में किसका है तो आप बोलोगे मैम किसका? आयरन का। ठीक है, नहीं आप बोलोगे हीमोग्लोबिन, और हीमोग्लोबिन में किसका है? आयरन का। ठीक है, तो ये एक सीक्वेंस होती है जिसे आप याद रखेंगे। क्वेश्चन सिर्फ घुमाएगा, आपको सब आता होगा, लेकिन बात यह है कि उसने क्वेश्चन की लैंग्वेज घुमा दी तो आप फंस जाओगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कैंसर के उपचार के उपयोग में किस समस्थानिक का प्रयोग करते हैं? और याद रखना भैया, ये वैकेंसी आपकी चार से पांच साल बाद आई है और कोई भरोसा नहीं है अगले चार पांच साल भी आए या ना आए। नौकरी ले लो, फिक्स कर लो और अपना भैया कमाने पे लग जाओ। अब कैंसर के उपचार में के उपयोग में किस समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है? तो कैंसर के उपचार में हम लोग इनमें से किस समस्थानिक का उपयोग करते हैं? कोबाल्ट सिक्सटी का। किसका बच्चा? कोबाल्ट सिक्सटी का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट, राइबोसोम्स की खोज किसने की? राइबोसोम्स की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई? अभी क्लास में दो सौ से तीन सौ बच्चे ऐसे हैं जो आंसर नहीं कर रहे हैं। आपका बेटा एग्जाम नहीं है, एग्जाम तो शायद आपका ही है, मेरा तो है नहीं, तो ऑब्वियसली आंसर तो आपको ही करने की आदत डालनी पड़ेगी। राइबोसोम्स की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई थी? तो राइबोसोम्स की खोज किसके द्वारा की गई थी बच्चा? आपके पैलेड के द्वारा। हमने राइबोसोम्स को पहले पैलेड कण ही कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाचन उत्सर्जन एवं तंत्रिका तंत्र के कार्यविधि में कौन सहायक होता है? पाचन उत्सर्जन एवं तंत्रिका तंत्र के, यानी कि हमारे नर्वस सिस्टम के लिए इनमें से कौन सा तत्व जरूरी होता है? सोडियम लगा के आना, सोडियम ऑप्शन में ना हो तब आप लोग पोटेशियम लगा के आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरक्तता यानी जिसके अंदर ब्लड की कमी होती है, इनमें से हम किस समस्थानिक का इस्तेमाल कर सकते हैं? जिन लोगों में एनीमिया या खून की कमी हो जाती है उनके उपचार में हम इनमें से किस तत्व का इस्तेमाल करते हैं?
तो हम लोग किस तत्व का इस्तेमाल करते हैं बच्चा? आयरन 59 का, आयोडीन 131 का गोइटर घेंगा रोग में, कोबाल्ट 60 कैंसर और फॉस्फोरस 32 का स्किन कैंसर, त्वचा कैंसर में हम लोग इस्तेमाल करते हैं। लाइसोसोम्स की खोज किसने की? लाइसोसोम्स की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई? राइबोसोम्स, लाइसोसोम्स आपके कोशिका के कोशिकांग हैं, यानी हमारे शरीर में कोशिका के अंदर पाए जाने वाले ये आपके क्या है, कुछ पार्ट है, कुछ हिस्से हैं जो हमारी कोशिकाओं को रीजनरेट करने में, उनको स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। तो लाइसोसोम्स की खोज किसने की थी? डी डुवे ने। रीजनरेट से मेरा मतलब है कि उनको बनाने में नहीं, मतलब हर कोशिकांग का अपना अलग अलग पार्ट होता है, कोशिका स्वस्थ रहेगी तो हम भी स्वस्थ रहेंगे। डी डुवे ने आपकी किसकी बच्चा लाइसोसोम्स की खोज की थी। लाइसोसोम्स को हम लोग सुसाइडल बैग ऑफ सेल, कोशिका की आत्मघाती थैली बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसके अंदर हाइड्रोलिटिक एंजाइम पाया जाता है जिसका नेचर होता है आपका एसिडिक, अम्लीय, साढ़े चार से साढ़े पांच तक पीएच होती है। छोटे मोटे जर्म्स कीटाणुओं को मारने का काम करता रहता है, हमारी कोशिकाओं में एंटर नहीं होने देता। कोशिकीय संवहन एवं जैविक क्रियाओं का नियंत्रण किससे किया जाता है? कोशिकीय संवहन एवं जैविक क्रियाओं का नियंत्रण किससे किया जाता है? किसका फुल फॉर्म पूछ रहे हो अमरजीत? तो कोशिकीय संवहन एवं जैविक क्रियाओं का नियंत्रण हम इनमें से देखो, अगर आपके पास में क्या नहीं है, सोडियम नहीं है, तो आप लोग क्या लगाओगे? पोटेशियम आंसर लगाओगे। सजीव कार्बनिक वस्तुओं की आयु को निर्धारित करने के लिए किस विधि का प्रयोग करते हैं? सजीव कार्बनिक वस्तुओं की उम्र का पता लगाने के लिए हम इनमें से किसका इस्तेमाल करते हैं बताइए। तो सजीव कार्बनिक वस्तुओं की उम्र का पता लगाने के लिए हम लोग कार्बन 14 का इस्तेमाल करते हैं। आयोडीन 131 अभी बताया था, अभी बताया था आयोडीन भी और फास्फोरस भी। फटाफट बताइए कमेंट सेक्शन में। चलिए जी बताइए, फास्फोरस 32 और आयोडीन 131 का बताइए। तो आयोडीन 131 किसी का आंसर नहीं आया। क्लास में तुम्हारा दिमाग है ही नहीं, पता नहीं क्या तुम लोग बैठे हुए हो। अरे किसी चीज को अपना समय दे रहे हो तो कम से कम उसको यूटिलाइज तो करो। अपने समय को किसी और चीज को यूटिलाइज करना सीखो या ना सीखो, अपने समय को करना सीख लो। आयोडीन 131 घेंगा रोग में और फास्फोरस 32 किसमें बच्चा आपके स्किन कैंसर में इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जीव द्रव्य के खोजकर्ता कौन है? जीव द्रव्य के खोजकर्ता कौन है?
जीव द्रव्य के यानी कि प्रोटोप्लाज्म की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई थी? तो देखो प्रोटोप्लाज्म की खोज एक्चुअली में जूलियस हक्सले ने की थी, बट हमें ऑप्शन हमेशा पुरकिंजे ही मिलेगा क्योंकि पुरकिंजे ने अच्छे से एक्सप्लेन किया था। चलिए जी, थायराइड ग्रंथि का नियंत्रण किससे किया जा सकता है? थायराइड ग्रंथि का नियंत्रण इनमें से किससे किया जा सकता है? थायराइड ग्रंथि का नियंत्रण इनमें से किससे किया जा सकता है? तो थायराइड ग्लैंड के लिए कौन सा तत्व जरूरी है बच्चा आपका? आयोडीन। कौन सा है बच्चा? आयोडीन जरूरी है। भारत की प्रसिद्ध लैगून चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? भारत की प्रसिद्ध लैगून चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? तो लैगून चिल्का झील इनमें से किस राज्य में बच्चा आपकी पाई जाती है? उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आपका, अनाज के परिरक्षण में सामान्यतः किसका प्रयोग किया जाता है? अनाज के परिरक्षण में सामान्यतः किसका प्रयोग किया जाता है बताइए। अनाज के परिरक्षण में सामान्यतः किसका प्रयोग किया जाता है? तो अनाज के परिरक्षण में हम इनमें से किसका या किसी किसी भी चीज को प्रिजर्व करने के लिए एज अ प्रिजर्वेटिव हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं? सोडियम बेंजोएट का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, साइलेंट वैली जिसमें दुर्लभ और नष्ट प्राय पशु पाए जाते हैं किस राज्य में स्थित है? साइलेंट वैली जिसमें दुर्लभ और नष्ट प्राय पशु पाए जाते हैं इनमें से किस राज्य में स्थित है? तो साइलेंट वैली इनमें से किस राज्य में बच्चा आपकी स्थित है? केरल में। किसमें है बच्चा ये आपकी? केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, आंख में वर्ण दर्शन कलर विजन किसकी मौजूदगी से प्रभावित होता है? आंख में वर्ण दर्शन कलर विजन इनमें से किसकी मौजूदगी से प्रभावित होता है? तो हमारी आंखों में दो तरह की कोशिकाएं होती हैं, शंकु और दृढ़। दृढ़ सेल्स, दृढ़ कोशिका जो होती हैं वो सफेद और काले रंग को देखने में मदद करती हैं या अंधेरे में देखने में मदद करती हैं, और कौन सेल्स कलर सेल्स कलर्स को देखने में मदद करती हैं। तो बेसिकली जिनको कलर विजन की प्रॉब्लम होती है उनको कुछ पर्टिकुलर चटकीले कलर नहीं दिखाई देते। कलर ब्लाइंडनेस और कलर विजन में थोड़ा सा अंतर है। कलर ब्लाइंडनेस वालों को primary colour red green blue देखने में और कुछ लोगों को येलो कलर देखने में भी प्रॉब्लम होती है। कलर विजन में कुछ चटकीले और जो आपके तड़कते भड़कते कलर होते हैं वो देखने में इंसान को प्रॉब्लम होती है, वो डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते जब सारे कलर एक साथ आ जाते हैं। मानव में गुर्दे का रोग किस प्रदूषण से होता है? मानव में गुर्दे का रोग इनमें से किस प्रदूषण से होता है बताइए।
मानव में गुर्दे का रोग इनमें से किस प्रदूषण से होता है बच्चा आपका? तो किससे होता है ये आपका? कैडमियम से। किससे बच्चा? कैडमियम से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में कितने प्रतिशत भाग पर वन पाए जाते हैं? भारत में कितने प्रतिशत भाग पर वन पाए जाते हैं? बताइए जी, भारत में कितने प्रतिशत भाग पर वन पाए जाते हैं? चौबीस प्रतिशत। ठीक है, कितने बच्चा? चौबीस प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रोटीन के अमीनो अम्ल में कौन सा एंजाइम उत्प्रेरक का कार्य करता है? प्रोटीन के अमीनो अम्ल में इनमें से कौन सा एंजाइम उत्प्रेरक का कार्य करता है, या प्रोटीन को अमीनो अम्ल में कौन सा एंजाइम चेंज करता है? तो देखो, प्रोटीन को पेप्टाइड्स में बदलता है पेप्सिन, और ट्रिप्सिन जो होता है ये अमीनो अम्ल में चेंज कर देता है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा बच्चा? ट्रिप्सिन हो जाएगा। फाइनली ट्रिप्सिन जो है ये पेप्टाइड्स को अमीनो अम्ल में चेंज करता है। किसी वृक्ष के आयु का निर्धारण इनमें से किसके द्वारा किया जाता है? किसी वृक्ष के आयु का निर्धारण इनमें से किसके द्वारा किया जाता है? बताइए जी। किसी भी वृक्ष में आयु का निर्धारण इनमें से किसके द्वारा किया जाता है? तो देखो, जब आप पेड़ को काटते हो तो पेड़ को काटने के बाद में आपने कुछ इस तरह की रिंग्स देखी होंगी, है ना। हम इन रिंग्स को काउंट करते हैं और इसकी उम्र का पता लगाते हैं, यानी वलय के आधार पर जो उसमें रिंग्स होती हैं उनको काउंट करके हम पता लगा पाते हैं। कोई नाव डूब जाएगी जब वह पानी अपने ब्लैंक, अपने भार के ब्लैंक हटाती है। कोई भी नाव कब डूब जाएगी ये बताइए। कोई भी नाव आपकी इनमें से किस कंडीशन में डूब जाएगी? ये तो बहुत इजी है, आर्किमिडीज का प्रिंसिपल एट्थ क्लास में पढ़ा होगा तुम लोगों ने, एट्थ क्लास में पढ़ा होगा, और कमेंट सेक्शन में इसका आंसर भी आप लोग मुझे बताएंगे, ठीक है। चलिए, मानव शरीर में डिहाइड्रेशन होता है। मानव शरीर में डिहाइड्रेशन कब होता है? हमारे शरीर में डिहाइड्रेशन बताइए कब होता है? मानव शरीर में डिहाइड्रेशन होता है कब बच्चा? जब हमारे शरीर में पानी की कमी हो जाती है। देखो मैं आपको एक तरीका भी बताती हूँ, जैसे आपको देखना है कि आपके अंदर पानी की कमी है या नहीं है, तो देखो बच्चा ये मेरा हाथ है, इसमें से आप ऐसे कीजिए, उन उंगलियों को ऐसे कीजिए थोड़ा सा, और ये वाली जो फिंगर है इसमें इस बीच वाले सेक्शन को, जो यहाँ वाली हड्डी है, इसको ऐसे पकड़िए, ठीक है, इसकी स्किन को, और थोड़ा सा ऐसे देर पकड़ के रखिए। यदि ये स्किन देखो जैसे कि मेरी अभी तुरंत के तुरंत थोड़ी देर में अंदर चली गई है ना, लेकिन अगर ये आपकी ऊपर की तरफ उठी हुई रह गई, बहुत लोगों की होती है, अगर आप इसको ऐसे करोगे और ऐसे जब पकड़ के रखोगे तो ये बहुत लोगों की तुरंत अंदर नहीं जाएगी, आपकी ऊपर की तरफ उठी रहेगी स्किन, मतलब आपके अंदर पानी की कमी है, आपको ज्यादा पानी पीना शुरू कर देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसपेशियों, हमारी मसल्स के लिए इनमें से कौन सा तत्व जरूरी होता है?
हमारी मसल्स के लिए इनमें से कौन सा तत्व जरूरी होता है बताइए। तो हमारी मसल्स के लिए इनमें से कौन सा तत्व जरूरी होता है बच्चा? आपका मैग्नीशियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औद्योगिक शहरों को प्रदूषित करने वाला घना धूल और सल्फर डाइऑक्साइड युक्त कोहरा क्या कहलाता है? जो प्रेजेंट में आपने सिचुएशन देखी होगी, यदि धूप नहीं निकलती तो आपको लगता है जैसे कोहरा है, बट वो कोहरा नहीं होता, वो होता है आपका स्मोग। वो क्या होता है बच्चा? आपका स्मोग होता है। यानी जब धुआं और कोहरा आपस में मिक्स होते हैं तो उसको हम स्मोग बोल, बोलते हैं। कौन सा विटामिन कैल्शियम के अवशोषण में सहायक है? कौन सा विटामिन है हमारे शरीर में जो कि कैल्शियम को एब्जॉर्ब करने में मदद करता है? कौन सा विटामिन है हमारे शरीर में जो कि कैल्शियम को एब्जॉर्ब करने में मदद करता है, है ना? और धूप से हमें कौन सा विटामिन मिलता है? तो दोनों का सेम ही आंसर होगा, क्या बच्चा आपका? Vitamin D. क्या बच्चा आपका? Vitamin D. ये कैल्शियम फास्फोरस को एब्जॉर्ब करने में मदद करता है और साथ ही साथ हमारे शरीर में हड्डियों के लिए भी जरूरी है। धूप से ही मिलता है आपको क्या बच्चा? बेसिकली विटामिन डी, ठीक है। अब एक बहुत ही प्यारा सा मोटिवेशनल थॉट कि खुद को इतना परफेक्ट बनाओ जिसने भी आपको ठुकराया है। आपकी लाइफ में, मेरी लाइफ में रिश्तेदार हो गए, कुछ ना हो गए, कुछ लोग ऐसे होते ही हैं जो हमेशा कुछ ना कुछ नेगेटिव बोलते ही रहते हैं कि वो इतना कामयाब एक दिन अपने आप को बना लो कि वो आपको एक झलक पाने के लिए भी, है ना, या आपसे मिलने के लिए भी सोचिए अच्छा यार वो तो बहुत बिजी रहता है अपने काम में, कहाँ मुझसे मिल पाएगा, है ना। तो हमें अपने आप को इतना सक्सेस बनाना है कि जब कोई तुम्हारी बेइज्जती कर रहा हो ना, इंसल्ट कर रहा हो, तो कोशिश करो उस समय पर शांत रहो, है ना, क्योंकि अपनी स्ट्रैटेजी तुम जानते हो, अपने तरीकों को तुम जानते हो। जब तुम्हारी कोई इंसल्ट कर रहा है, कोई बुराई कर रहा है, तो उस समय पर तुम लोग शांत रहने की कोशिश करो, क्योंकि यदि तुम लोग उस समय पर शांत रह गए और सही स्ट्रैटेजी से तुमने काम किया तो समय और तुम्हारी सफलता उसके मुंह पर जो तमाचा मारेगी ना, वो दुनिया में आपके शब्द कभी भी नहीं मार पाएंगे। तो कोशिश करो अपनी सफलता का तमाचा आप उन लोगों के मुंह पर मारो जिन्होंने जब भी जहां भी तुम्हें बेइज्जत करने की कोशिश की है। अपनी बेइज्जती को बहुत संभाल के रखना चाहिए इंसान को, कभी भूलना नहीं चाहिए। इज्जत जहां से मिलेगी ना, हो सकता है आप उस चीज को एक बार के लिए भूल जाओ, लेकिन बेइज्जती को कभी इंसान को भूलना नहीं चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चलिए आपका एक्यूपंचर क्या है? What is acupuncture? What is acupuncture? चलिए, तो एक्यूपंचर क्या है? सुइयों से उपचार की एक विधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मछलियों के यकृत तेल में पाया जाता है। मछलियों के यकृत तेल में इनमें से क्या पाया जाता है बताइए।
मछलियों के यकृत तेल के अंदर इनमें से ए और डी दोनों पाए जाते हैं, बट डी की जो बच्चा आपकी अमाउंट है वो थोड़ी सी ज्यादा होती है, तो विटामिन डी जो है आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। वायु में तापमान बढ़ने पर ध्वनि के वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? वायु में तापमान बढ़ने पर ध्वनि के वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा बताइए। वायु में तापमान बढ़ने पर, तो देखो V is proportional to T, यानी यदि टेम्परेचर बढ़ेगा तो आपकी वेलोसिटी भी बढ़ेगी। अगला क्वेश्चन है, एस्ट्रोजन एक हार्मोन है जो पाया जाता है। एस्ट्रोजन एक हार्मोन है जो पाया जाता है। एस्ट्रोजन एक हार्मोन है जो इनमें से किसके अंदर पाया जाता है बच्चा? आपका फीमेल्स के अंदर। किसके अंदर पाया जाता है? ये आपका फीमेल्स के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र में नाइट्रोजन का परिसंचरण इनमें से किसके द्वारा होता है? पारिस्थितिकी तंत्र में नाइट्रोजन का परिसंचरण इनमें से किसके द्वारा होता है? बैक्टीरिया के। किसके द्वारा होता है बच्चा? ये आपका बैक्टीरिया के द्वारा किया जाता है। अब चलिए बच्चा, वो बच्चे जो मेरे साथ जुड़कर, पूरी टीम के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को और सुनिश्चित करना चाहते हैं, सिंपल अड्डा 247 वेबसाइट विजिट करेंगे, नहीं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आरती चौधरी के नाम से लिंक मिलेगा, वहां से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। सेम होम पेज खुलेगा, आप लोग इस तरह से क्लिक करेंगे, एसएससी पर क्लिक करेंगे, UP Police Constable पर क्लिक करेंगे। ये मेधावी एकमात्र बैच है, कोई बैच दूसरा नहीं आने वाला। जो इसमें क्लासेस हो गई हैं आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएंगी, उनको फटाफट से कंप्लीट कर लेना, डबल स्पीड में या थोड़ा टाइम बढ़ा लो पढ़ने का अपना। क्लिक करोगे बच्चा यहाँ पर आप लोग बाई नाउ पर क्लिक करोगे, चाहे तुम्हें कितना भी महंगा दिखाई देंगे, मैक्सिमम डिस्काउंट वाई चार सौ छियालीस जैसे ही आप लोग अप्लाई करोगे, ये वेबसाइट है, यहाँ पर 920 का दिख रहा है, लेकिन यदि एप्लीकेशन से लोगे तो आपको 870 रुपये में ये बैच मिल जाएगा। ठीक है, आप लोग याद रखेंगे, वेबसाइट से आपको 870 या 880 रुपये में आपको ये मिल जाएगा। साइंस नहीं, आपको इसमें साइंस, हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ठीक है, एनवायरनमेंट, करंट अफेयर्स, साथ ही साथ बच्चा क्या आपका मैथ्स, रीजनिंग, हिंदी, जो भी आपके सब्जेक्ट हैं वो सबके सब इसमें आपको कंप्लीट कराए जाएंगे। ओके, तो इसी बैच में भैया एडमिशन ले लो, जो क्लास निकल गई है उनको रिकॉर्डेड फॉर्म में कंप्लीट कर लेना। ओके जी, अब वो बच्चे जो टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं तो आप सिंपल बैक जाओगे इस तरह से, ठीक है, और नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करोगे तो ये टेस्ट सीरीज है। ओके, इनमें आप लोग टेस्ट लगाना शुरू कर दीजिए किताबों के लिए, और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करोगे तो ये सारी की सारी किताबें हैं जो दिल्ली पुलिस के लिए स्पेशल हमने तैयार की हैं। इनमें से आप जो चाहें वो किताब ऑर्डर कर सकते हैं। वाई चार सौ छियालीस एस कूपन कोड लगेगा टेस्ट सीरीज के लिए और बुक्स के लिए मैक्सिमम डिस्काउंट। बुक्स आपके घर पर डिलीवर कर दी जाएंगी 2 से 3 दिन में।
ओके जी, ठीक है। सारी बच्चा जितनी भी पेड क्लास में सब में आपको पूरे पूरे पीडीएफ मिलते हैं। तो होपफुली सेशन आप लोगों को कैसा लगा एक बार आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में अभी बताएंगे। साथ ही साथ बच्चा जिन्होंने लाइक नहीं किया है सेशन को एक बार जाते जाते सारे बच्चे लाइक कर देंगे, ठीक है। अब तो भाई क्लास एंड होने वाली है तो तुम लोग कर ही सकते हो लाइक। ओके चलिए बच्चा, अब आपसे कब मुलाकात होगी? कल मुलाकात होगी सेम इसी समय पर। और अच्छे से अपनी तैयारी करते रहिए, ध्यान लगाकर मन लगाकर पढ़ते रहिए। ओके चलिए, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।